तो hi friends, welcome to learn academy. और आज हम बात करने वाले हैं वेस्ट बंगाल के Netaji Subhas open university post graduate admissions 2020-21 session के लिए जो नोटिफिकेशन है वो जारी हो चुके हैं। तो अगर कोई भी स्टूडेंट ओपन यूनिवर्सिटी से करना चाहते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र ओपन यूनिवर्सिटी, तो सब कुछ इन डिटेल्स में आज बताने वाले हैं हम। तो बेसिकली आज हम 2020 की जो 21 सेशन के फॉर्म फिलअप कब से स्टार्ट होने वाले हैं वो बताऊंगा। इसके साथ साथ कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और एडमिशन प्रोसेस किस तरीके से होंगे Netaji Subhas Open University की 2020-21 सेशन के लिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिए, सब कुछ इन डिटेल्स डिस्कस करने वाले हैं। चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप लाइक करते हैं तो हमें मोटिवेट मिलते हैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाने में। तो चलिए, तो गाइज़ ये रहे मेरे पास official notification Netaji open university की पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए 2020-21 सेशन के लिए। तो डेट आप देख सकते हैं 9 नवंबर को ये नोटिस को जारी किया गया है और नंबर भी यहाँ नोटिस नंबर देख सकते हैं। तो यहाँ पे online application are invited in the Indian national following courses academic year 2020-21 session के लिए। ठीक है, यहाँ पर आप येलो में क्या लिखा गया है वो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि स्टूडेंट को जो है ना ही स्टडी सेंटर में जाना है, ना ही यहाँ पे लर्नर सपोर्ट सेंटर में भी जाने की ज़रूरत है, ना ही रीजनल सेंटर में जाने की ज़रूरत है। जो पोस्ट ग्रेजुएट की एडमिशन प्रक्रिया है कंप्लीट ऑनलाइन मोड में हो रहे हैं। ठीक है, और सब कुछ आपकी जो रेगुलर वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट है, ये वेबसाइट को आपको फॉलो करके रखना है। सब नोटिफिकेशन आपको इसी वेबसाइट के माध्यम से आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए आप जान लेते हैं कि कौन-कौन से कोर्सेज यहाँ पे जो हैं अवेलेबल हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे साइंस डिपार्टमेंट के बारे में जानेंगे हम। तो यहाँ पर अगर आप एमएससी करना चाहते हैं मैथ, ज्योग्राफी, जूलॉजी, तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी की बात करूँ तो ten plus two plus three यानी ग्रेजुएशन कंप्लीट रहनी चाहिए। अगर आप मैथ में करना चाहते हैं तो बीएससी इन मैथ, ज्योग्राफी में तो बीएससी इन ज्योग्राफी और जूलॉजी में करना चाहते हैं तो बीएससी इन जूलॉजी होनी चाहिए। इसके साथ साथ ये आप जो स्टार मार्क्स यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पर इन सब कोर्सेज के लिए यहाँ पे सीट जो है वो लिमिटेड होंगे और मेरिट बेस में होंगे यहाँ पे, और गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल की रिजर्वेशन पॉलिसी भी मिलनी जाएगी और यहाँ पे ऑनलाइन काउंसलिंग होंगे आप जब सीट अलॉटमेंट में आपको होने वाले हैं। इसके साथ साथ अगर आप ह्यूमैनिटी, अगर आर्ट्स फील्ड से हैं तो यहाँ अगर आप एम ए इन बंगाली, इंग्लिश और इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग में करना चाहते हैं तो लगभग आपको ग्रेजुएशन के साथ साथ एटलीस्ट आपकी यहाँ 300 मार्क्स रहनी चाहिए इन बंगाली। अगर आप इंग्लिश में करना चाहते हैं तो इन इंग्लिश में, अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग में करना चाहते हैं तो यहाँ आपकी इंग्लिश में या लैंग्वेज टीचिंग में कम से कम एटलीस्ट 300 मार्क्स लेकर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये थे हमारे आर्ट्स फील्ड के लिए। अगर आप सोशल साइंस डिपार्टमेंट के हैं, जैसे कि अगर आप MSc, MA in history, MA in political science और एमए इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में करना चाहते हैं तो कम से कम एटलीस्ट यहाँ पे आपके 300 मार्क्स रहनी चाहिए हिस्ट्री और पास सर्टिफिकेट भी होनी चाहिए। अगर आप पॉलिटिकल में करना चाहते हैं तो लगभग 300 जैसे मैंने प्रीवियस में बताया, और इसके बाद सेम क्वालिफिकेशन ऐसे ही करके यहाँ पे तीनों के हैं। उसके बाद अगर आप एडुकेशन में करना चाहते हैं तो एडुकेशन में भी सेम यहाँ पर एटलीस्ट आपके ग्रेजुएशन में एटलीस्ट 300 मार्क्स रहनी चाहिए एडुकेशन लेकर। अदरवाइज़ अगर आप बीएड किए हैं या बीएड के कुछ स्पेशलाइजेशन किए हैं तो भी एप्लीकेबल हैं आप एमए इन एडुकेशन के लिए। इसके बाद अगर आप प्रोफेशनल कोर्सेज करना चाहते हैं जैसे कि एम कॉम हो गए, M masters of social worker, masters of library and information science, तो यहाँ पर एम कॉम के लिए कम से कम बीए या बीबीए, बीकॉम या बीए रहनी चाहिए कोई भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से यहाँ पे। इसके बाद अगर आप सोशल वर्क में मास्टर डिग्री लेना चाहते हैं तो ग्रेजुएशन के साथ साथ इन सब जो फील्ड यहाँ पे मेंशन किए हैं सब्जेक्ट जैसे कि social work, sociology, political science, history, public administration, economy, तो ये सब सब्जेक्ट आपकी होनी चाहिए। या अगर आप एलएलबी किए हैं, बीटेक किए हैं, बीए किए हैं या बैचलर ऑफ वोकल किए हैं तो भी आप कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप लाइब्रेरी में मास्टर डिग्रीज करना चाहते हैं तो कम से कम आप बैचलर ऑफ जो लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस होनी चाहिए एटलीस्ट 300 मार्क्स लेकर। अगर आप लाइब्रेरी में स्टडी किए हैं या लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में तो भी एप्लीकेबल हैं, ठीक है। तो ये सब जो मैंने आपको बताया गाइस, ये सब थे कोर्सेज को लेकर। अब हम जान लेंगे फीस क्राइटेरिया के बारे में। फर्स्ट ईयर की फ़ीस क्या-क्या यहाँ पे चार्जेस लगने वाले हैं कंप्लीट। अगर आप एमए कोर्स से करना चाहते हैं, यहाँ पे जो सब्जेक्ट लिखा गया है तो यहाँ आपको 3800 के साथ साथ यहाँ पे चार चार सौ पचहत्तर रुपये प्लस करने के बाद आपको टोटल इतना रुपीज़ पे करना होगा। अगर आप मास्टर सोशल वर्क या आप एमएससी इन मैथमेटिक में करना चाहते हैं तो 5200 फीस और लास्ट में यहाँ जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है उसके साथ साथ 5675 समथिंग आपको पे करना है। इसके बाद आप मास्टर लाइब्रेरी में करना चाहते हैं तो 10,000, इसके साथ साथ यहाँ पे 475 आपकी प्रोसेसिंग चार्ज है, तो यहाँ पे टोटल यहाँ पे दस हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपीज़ जो है आपको पे करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ए है, ये one, one two fees course fees है आपकी। इसके बाद यहाँ पे किस तरीके से जो फीस को डिवाइड किया गया है वो आप देख लीजिएगा। इसके साथ साथ ऊपर मैंने जो आपको ज्योग्राफी या मैथमेटिक में अगर आप करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो फ़ीस है वो आपको देने की ज़रूरत नहीं है एडमिशन फ़ीस, लेकिन जो फॉर्म फिलअप की जो चार्जेस है वो बस आपको देना है, ठीक है।
तो इस प्रकार से फीस की जो क्राइटेरियाज थे, आशा करता हूँ कि आप समझ गए होंगे। इसके बाद स्टडी सेंटर जो है आपकी इसके ऑफिशियल वेबसाइट में आपको मिल जाएंगे। जो जो स्टडी आप किसी भी स्टेट से हो, आप अपने स्टडी सेंटर को वहाँ पे चेक कर लीजिएगा। रिजर्वेशन भी अवेलेबल है as per West Bengal government की अकॉर्डिंग। अब इंपॉर्टेंस जिससे है कि शेड्यूल्स क्या है फॉर्म फिलअप के, वो जानना है आप सबको, तो ये आप अच्छे से देखिए। चलिए मैं बताता हूँ अब। तो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपकी 18 नवंबर से स्टार्ट होने वाली है सुबह 10 बजे से, और लास्ट डेट यहाँ पे 12 दिसंबर 2020 शाम 6 बजे तक। डॉक्यूमेंट अपलोड आपको यहाँ पे 18 नवंबर से मिलेंगे, लेकिन जो लास्ट डेट है डॉक्यूमेंट अपलोड की वो आपको 16 दिसंबर तक मिलेंगी शाम 6 बजे तक। ऑनलाइन फीस सबमिशन आपकी 22 दिसंबर तक रहेंगी लास्ट डेट। इसके बाद अगर कोई भी स्टूडेंट जो, अ, फीस है अगर आप बैंक चालान से करना चाहते हैं तो वो 22 दिसंबर तक आपकी रहने वाली है, ठीक है। मेरिट बेस और अदर इन्फॉर्मेशन काउंसलिंग जो होंगे, ये जो कोड नंबर यहाँ पे मैथमेटिक और यहाँ पे सॉरी ये जो यहाँ पे सब्जेक्ट कोड आप देख रहे हैं ज्योग्राफी और ये जूलॉजी के हैं, तो यहाँ पे मेरिट बेस में होते हैं, ठीक है। ये ऑफिशियल वेबसाइट आप चेक करते रहिएगा। यहाँ पे जो है ट्वेंटी एट दिसंबर को यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन पब्लिश कर दिए जाएंगे। तो ये सब जो डेट थे आशा करता हूँ आप समझे होंगे कब से फॉर्म फिलअप है। 18 नवंबर से आपकी फॉर्म फिलअप है, लास्ट डेट है 12 दिसंबर तक। इसके बाद इंपॉर्टेंट अच्छे से फॉर्म फिलअप कीजिएगा, आपकी जो आपकी जो कोई भी प्रकार की मिस्टेक बिल्कुल मत कीजिएगा, ठीक है। आपकी जो जो डॉक्यूमेंट है सब कुछ अपलोड कीजिएगा, टेन ट्वेल्व ग्रेजुएशन तक की, और सब कुछ complete data form fill up कीजिएगा, कोई भी मिस्टेक आप मत दीजिएगा, ठीक है। मिस्टेक अगर आप देते हैं तो आपके रजिस्ट्रेशन में दिक्कत हो सकते हैं और आपके एडमिशन्स में भी कैंसिल हो सकते हैं। इसके साथ साथ आप ये ऑफिशियल वेबसाइट भी फॉलो कीजिएगा, P G dot W B N S O U admissions dot com. तो इस तरीक़ा से जो है कंप्लीट डिटेल्स मैं आपको समझा दिया। तो गाइज़ आशा करता हूँ कि आप सब कुछ समझ गए होंगे Netaji Subhas Open University के लिए 2020-21 सेशन पोस्ट ग्रेजुएट एडमिशन्स के लिए जो जो मैंने बताया। फिर भी कोई कन्फ्यूजन और डाउट हुआ तो आप कमेंट करके बताइए। वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।